हेलो बच्चों, तो आप सभी का आपके प्यारे प्यारे YouTube channel Mathematica and Poietica में बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पे मैंने जो प्रॉब्लम कंसिडर कर रखा है वो Calculus By Sameer Bansal की फंक्शन वाली एक्सरसाइज नंबर वन का प्रॉब्लम नंबर थर्टी फाइव है। मीन्स एक्सरसाइज वन का सेकेंड लास्ट प्रॉब्लम है और सवाल बहुत ही बेहतरीन है जो कि, अ, ग्राफ के बेसिक्स पे आधारित है। थोड़ा बहुत कंपोजिट फंक्शन का यूज है बट थोड़ा बहुत, इसका कोई मतलब नहीं है। तो बच्चे let f x equal to देखते हैं सवाल फटाफट। Let f x equal to modulus x minus two और g x equal to f of f of f of f of ऐसे एन बार लिखा गया, मीन्स, अ, कंपोजिशन लिखा हुआ है। एफ ऑफ एफ एक्स लिखते हैं, f of f of f x लिखते हैं, तीन बार हुआ, तो वैसे यहाँ पे एन बार लिखा हुआ है। इफ इक्वेशन जी एक्स बराबर के, जहाँ पे के जीरो और टू के बीच में है, has eight distinct solution, then the value of n is equal to. ठीक है, तो बच्चे फटाफट इसकी ड्राइंग पे आते हैं। ठीक है, देखो आपके पास एफ एक्स दे रखा है। अगर बच्चे मैं एफ एक्स के ग्राफ की बात करूँ तो एफ एक्स का ग्राफ, तो एफ एक्स का ग्राफ मेरे लाल कुछ ऐसा होगा। ये किसका ग्राफ है? एफ एक्स का ग्राफ है। ये पॉइंट क्या है? टू कॉमा जीरो है। ये पॉइंट क्या बच्चे? जीरो कॉमा टू है। अब इसके बाद हम एफ ऑफ एफ एक्स की बात करते हैं, इसके बाद हम एफ ऑफ एफ एक्स की बात करते हैं। तो बच्चे एफ ऑफ एफ एक्स का अर्थ क्या हुआ? एफ ऑफ एफ एक्स का अर्थ हुआ मॉडुलस एक्स की जगह पे मॉडुलस एक्स माइनस टू रख देंगे। भाई एफ ऑफ एफ एक्स का अर्थ क्या हुआ? जब आप एफ ऑफ एफ एक्स निकालेंगे बच्चे तो एफ ऑफ एफ का अर्थ हुआ एक्स की जगह पे आप एफ पुट कर रहे हैं। अब इसका ग्राफ बनाना है तो पहले आप मॉडुलस एक्स माइनस टू बनाओ, इसको टू यूनिट अब नीचे खींचो। अब आपको ये ग्राफ बनाना है, तब आप इसको दो यूनिट नीचे खींचेंगे तो बच्चे ये कुछ ऐसे नीचे आएगा ग्राफ, राइट? दो यूनिट बच्चे ग्राफ नीचे आएगा। तो जब आप ग्राफ को, इस ग्राफ को जब आप दो यूनिट नीचे खींचेंगे तो ये दोनों एंड कहीं ना कहीं एक्सिस को कट करेंगे, राइट? हालाँकि इसकी जरूरत नहीं, लेकिन अभी मैं आपको समझा रहा हूँ। तो वो कैसे निकालेंगे? आप modulus x minus two minus two को आप जीरो कर दीजिए, तो बच्चे x माइनस टू की वैल्यू टू आएगी, मॉडुलस x माइनस टू की वैल्यू टू आएगी, तो x बच्चे फोर होगा या फिर जीरो होगा, x बच्चे फोर होगा या फिर जीरो होगा। ये ग्राफ बन गया।
अब आप पूरे पे मॉड्यूलस लगा रहे हो तो बच्चे निगेटिव वाला सेगमेंट ऊपर आ जाएगा। और जो आपका टॉप मोस्ट पॉइंट है, ये बच्चे दो है। अच्छा अगर मैं यहाँ ज़ीरो से टू के बीच में कोई भी लाइन ड्रॉ करूँ तो इस ग्राफ को कितनी बार कट कर रहा है बच्चे? चार बार। कितनी बार कट कर रहे हैं? चार बार। ये पैरेलल लाइन क्यों बनाई? क्योंकि कहा इन्होंने gx बराबर k, जहाँ पे k zero two के बीच में है मतलब gx का आउटपुट ज़ीरो और टू के बीच का होना चाहिए, तभी मैंने एक्स एक्सिस के पैरेलल एक लाइन बनाई है। कितने सॉल्यूशन आ रहे हैं बच्चे? चार, क्योंकि कितनी जगह कट कर रहा है? One two three four times cut कर रहे हैं। तो देखो हमें थोड़ा थोड़ा पैटर्न मिल गया। अब देखो यहाँ पे हम ऐसी कुछ मैथ करने वाले हैं भाई। अब गौर करना बच्चे। तो हमने जब एफ़ ऑफ़ एफ़ बनाया तो बच्चे एफ़ ऑफ़ एफ़ का ग्राफ ऐसा कुछ बना था। ये टॉप मोस्ट पॉइंट क्या था बच्चे अपना? दो। अब मैं वाई एक्सेस नहीं कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा वैल्यू वगैरह देखना पड़ेगा। ये सब पॉइंट मैं नहीं लिख रहा हूँ। अब वापस अपन क्या करें टॉप मोस्ट वैल्यू दो है, गौर करना। ये किसका ग्राफ था? एफ़ ऑफ़ एफ़ का। अब मैं f of f of f x का ग्राफ बनाता हूँ। इसका क्या अर्थ है कि x की जगह पे f of f x put कर दो आप तो ये आएगा modulus modulus x minus two right minus two इसका मॉडुलस माइनस टू ये पूरा। अब इसका ग्राफ बनाना है। ये आपके पास जो f of f x था, इसका क्या मतलब बच्चे? Modulus modulus x minus two minus two पूरे का मॉडुलस। तो जो ये वाला ग्राफ है, इसको अब आप दो यूनिट पहले नीचे खींचेंगे मतलब आप माइनस टू कर रहे हैं, फिर मॉड लगाएँगे ना तो पहले आप इसको दो यूनिट बच्चे नीचे खींचेंगे। तो जब आप इस ग्राफ को दो यूनिट मेरे लाल नीचे खींचोगे तो ये ऐसा बन जाएगा। गौर करना, ये वाला पॉइंट कहाँ पे आ जाएगा? बिल्कुल एक्स एक्सिस पे आ जाएगा, वाई नहीं यार, ये एक्स है। ऐसे ये नीचे आया, ऐसे ये ऊपर गया, ऐसे ये नीचे आया, ऐसे ये ऊपर गया। अब पूरे पे मॉड लगाने जा रहे हैं, अब पूरे पे बच्चे मॉड लगाने जा रहे हैं। पूरे पे मॉड का अर्थ क्या हुआ लाल? पूरे पे मॉड का अर्थ ये हुआ कि ये नीचे वाला पॉइंट बिल्कुल दो पे अब चला जाएगा वापस, क्योंकि माइनस दो पे था, एक्सिस के नीचे गया था। इसको भैया ऐसे ले चलेंगे, ऐसे।
अब देखो बच्चे, ये टॉप मोस्ट पॉइंट कितना आ रहा है? ये बच्चे टॉप मोस्ट पॉइंट कितना आ रहा है? बोलो बच्चे, ये टॉप मोस्ट पॉइंट कितना आ रहा है? ये दो आ रहा है। तो gx बराबर k के अब कितने सॉल्यूशन आएँगे? One two three four five six. अगर आप कोई भी line parallel to x axis बनाएँगे तो छह बार कट करेगा। ये बात क्रिस्टल क्लियर? अब मुझे आइडिया लग गया है, यहाँ पे चार, फिर यहाँ पे छह, अगले में आठ आने आने वाला है, अगले में बच्चे आठ आने आने वाला है। तो अब लास्ट वाला यहाँ पे प्लॉट कर लिया जाए, वन मिनट। तो अब देखो बच्चे, अब हम चार बार कंपोजिशन की बात करते हैं, यानी f of f of f of f of f x, इसकी बात करते हैं। इसका अर्थ क्या हुआ बच्चे? माइनस टू और इस पूरे पे मॉडुलस। ये बात समझ आ रही लाल? ये हमने क्या लिख दिया अब? ये हमने लिख दिया चार बार कंपोजिशन वाली बात, यानी जो ये ग्राफ है इसको अब आप दो यूनिट नीचे ले आएँगे तो ये वाले पार्ट एक्सिस के नीचे जाएँगे मेरे बच्चे, ये वाले पार्ट एक्सिस के नीचे जाएँगे मेरे बच्चे, तो ग्राफ ऐसा बनेगा। ये देख लो भाई, ये करके दिखाओ बच्चों, ये करके दिखाओ। यहाँ पे आ गए, ये एक्स एक्सिस है। जब आप पूरे पे मॉड लगाएँगे तो निगेटिव वाला पार्ट बच्चे किधर आएगा? पॉजिटिव में। निगेटिव वाला पार्ट मेरे बच्चे किधर आएगा? पॉजिटिव में। तो बच्चे निगेटिव वाले पार्ट को आप पॉजिटिव में भेज देते हैं, भेज देते हैं बच्चे, भेज देते हैं। ये सब हो गया कैंसिल। आपका जो टॉप मोस्ट पॉइंट है ये क्या आ गया मेरे लाल? ये मेरे बच्चे दो आ गया। तो जी एक्स बराबर के हैज एट सॉल्यूशन। देखो बच्चे, अगर आप यहाँ पे कोई भी आउटपुट लेते हैं जीरो से टू के बीच में, किसका आउटपुट? जी एक्स का। उसके लिए कितने एक्स मिलेंगे? आठ। One two three four five six seven eight. तो जी एक्स बराबर एट, जी एक्स बराबर के के अगर आठ सॉल्यूशन चाहिए तो बच्चे एन की वैल्यू कितनी होनी चाहिए? चार। एन की वैल्यू कितनी होनी चाहिए बच्चे? फोर। तो लाल इस सवाल में इतना ही। Thank you, bye bye.
हेलो बच्चों, तो यहाँ।